नमस्कार साथियों, वर्ष 2022-23 में राजकीय विद्यालयों में अध्ययनरत बालिकाओं हेतु बालिका शिक्षा फाउंडेशन द्वारा संचालित तीन योजनाओं, पहली है जिसमें शारीरिक अक्षमता युक्त बालिकाओं हेतु आर्थिक सबलता पुरस्कार, दूसरी मूक बधिर एवं नेत्रहीन बालिकाओं हेतु पुरस्कार तथा apki beti yojna के अंतर्गत आर्थिक सहायता। इनके लिए जो ऑनलाइन आवेदन है वो भरवाए जाने हैं। तो इस वीडियो में आपको आज apki beti yojna के अंतर्गत जो पुरस्कार राशि मिलेगी उसके बारे में बताऊंगा। तो इस योजना अंतर्गत गरीबी रेखा से नीचे बीपीएल जीवन यापन करने वाले परिवारों की ऐसी बालिकाएं जिनके माता-पिता दोनों अथवा एक का निधन हो गया हो, यानी कि राजकीय विद्यालयों में पढ़ने वाली वो बालिकाएं, सभी बालिकाएं जिनके माता-पिता दोनों या किसी एक का निधन यदि हो गया है और यदि वो परिवार बीपीएल में आता है तो ऐसी सभी बालिकाओं के लिए chhatravriti का जो है प्रावधान किया गया है। इसमें एक से आठ तक पढ़ने वाली बालिकाओं के लिए जो है इक्कीस सौ रुपये, नौ से बारह में पढ़ने वाली बालिकाओं के लिए पच्चीस सौ रुपये प्रतिवर्ष आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। तो इसके लिए जो है आवेदन शुरू हो चुके हैं और अभी जो डेट निकल कर आई है वो इकतीस जनवरी 2023 जो है अंतिम डेट है। और ये सारा कार्य जो है आपको shaladarpan में से ही करना है। shaladarpan से लॉगिन करने के बाद ही ये सारा कार्य होगा, यानी कि इनका जो आवेदन है वो ऑनलाइन होगा। इसके लिए ब्राउज़र में जाकर आपको टाइप करना है shaladarpan और फिर आपको यहाँ इंटीग्रेटेड shaladarpan इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे नीचे की तरफ जो इनमें से ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें बहुत सारे ऑप्शन हैं, उसमें से आपको यहाँ बेनिफिशरी स्कीम पोर्टल इस पर क्लिक करना है। लेकिन इस काम से पहले हमें जो है स्कूल की shaladarpan लॉगिन करना है। सबसे पहले हमें shaladarpan में लॉगिन करना है और हमें जो इनकी सूचनाएं हैं बालिकाओं की, वो सूचनाएं वहाँ भरनी है। तो सबसे पहले आप shaladarpan में लॉगिन करें और shaladarpan में लॉगिन करने के बाद में आप जो है जिस प्रकार से मैं बता रहा हूँ वो सारी कार्रवाई उसमें करनी है।
आपके विद्यालय की shaladarpan लॉगिन में आपको सबसे पहले जो है यहाँ विद्यार्थी टैब में जाना है और यहाँ पे लाभकारी योजनाओं के लिए अनिवार्य छात्र सूचनाएँ जो भरनी है यहाँ पे क्लिक करना है। इस पेज में आने के बाद में आपको यहाँ पे बहुत सारी एंट्रीज दी हुई है जिसमें P C T S card, B P L card, ये सारी बहुत सारी है। तो इसमें से आपको यहाँ जो दो ऑप्शन है, जैसे कि बी पी एल कार्ड, ये जो वन टाइम एंट्री ये दे रखी है, और एक दे रखा है ऑर्फन सिंगल पेरेंट, ये भी वन टाइम एंट्री है। तो आप यहाँ पे जाएंगे और बच्चे के माता पिता या दोनों अगर एक्सपायर हो चुके हैं तो उनकी एंट्री आप यहाँ ऑर्फन या single parent one time entry है, इसमें क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे जिस भी क्लास के लिए आप ये सिलेक्ट कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको बच्चों की पूरी सूची मिल जाएगी। उसमें आपको उस बच्चे के लिए जिसके माता-पिता या दोनों ही जो अगर एक्सपायर हो चुके हैं तो उसके बारे में आप एंट्री करेंगे। और इसके अलावा आपको यहाँ पे ये बीपीएल कार्ड एंट्री जो है इस पर क्लिक करने के बाद में आपको जो बच्चों की सूची मिलेगी क्लास वाइज, उसमें आपको उसके बीपीएल कार्ड नंबर और उसकी डेट आपको भरनी है। तो ये सारी एंट्री करने के बाद में जो ऑटोमेटिक ही जो बच्चियाँ जो इसके लिए aapki beti yojna के लिए जो, जो पात्र होंगी वो ऑटोमेटिक आपको वहाँ पे दिखाई दे जाएंगी, जहाँ पे थोड़ी देर पहले हमने देखा था। यहाँ पर जो हमने देखा था इस जगह पे जो हमने यहाँ पर जो हमने इस बेनिफिशरी स्कीम पोर्टल इस पर क्लिक करने के बाद में जो हमने आके प्रोसेस की थी, तो अब आप यहाँ पे स्कूल ऑफिस लॉगिन इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी जो स्कूल है उसका जो आपका स्कूल कोड है, स्कूल की एन आई सी I D वो, और उसी का जो पासवर्ड है जो shaladarpan में नॉर्मल तरीके से आप जो लॉगिन करते हैं वही आईडी और पासवर्ड जो आपको डालने हैं, यहाँ कैप्चा डालना है और आपको लॉगिन करना है। यहाँ पर आपको ये लॉगिन करने के बाद में ये वाला पेज मिलेगा। इसमें आपको यहाँ पे बहुत सारी स्कीम्स मिल जाएगी। इस इनमें से जो भी स्कीम के लिए आपको आवेदन करना है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लें। जैसे यहाँ पे सबसे नीचे aapki beti yojna ये दी हुई है तो आप इसको सिलेक्ट कर लें और यहाँ सबमिट पर क्लिक करें। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके जो स्कूल है इसके लिए जितनी भी बालिकाएं जो इसके लिए पात्र हैं वो आपको यहाँ ऑटोमेटिक दिखाई दे जाएंगी। लेकिन इससे पहले आपको क्या करना है, जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, shaladarpan में आपको जो है विद्यार्थी टैब में जाकर आपको वहाँ लाभकारी योजनाओं का कॉलम जो है उसको पूरा कंप्लीट करना है, जिसमें बीपीएल और जो माता-पिता की जो है मृत्यु हो चुकी है उसके बारे में पूरी जानकारी उनकी भरनी पड़ेगी। उसके बाद आप यहाँ पे जैसे ही व्यू ऑल काउंट्स इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये जानकारी आ जाएगी कि आपके विद्यालय में जो है कितनी ऐसी बालिकाएं हैं जो इसके लिए पात्र हैं। तो यहाँ पे ये पात्र बालिकाओं की संख्या नज़र आ जाएगी। अब आपको यहाँ साइड की तरफ जो है ये लेफ्ट हैंड साइड में ऊपर की तरफ तीन लाइन जो दिखाई दे रही है इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, जिसमें से आपको यहाँ अप्लाई ऑप्शन इस पर क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे क्लास दिखाई दे जाएगी और वो स्टूडेंट की संख्या दिखाई दे जाएगी जितनी पात्र हैं। तो यहाँ टोटल स्टूडेंट्स एलिजिबल, तो इसमें आप यहाँ क्लिक करेंगे संख्या के ऊपर। इस संख्या के ऊपर क्लिक करते ही आपको उन दोनों बालिकाओं की जो सूचनाएँ हैं वो आपको यहाँ मिल जाएगी, पूरी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी। ये डिटेल जो है बच्चों की आपके सामने है। तो आप यहाँ से इसमें अप्लाई ऑप्शन जो दे रखा है इसमें से आप अप्लाई कर सकते हैं। और यदि ये बालिका जो है इसके लिए एलिजिबल नहीं है तो आप इसको यहाँ रिजेक्ट भी कर सकते हैं और रिजेक्ट का यहाँ कारण लिख सकते हैं। इनमें से कारण को सिलेक्ट कर सकते हैं और रिजेक्ट कर सकते हैं। तो यदि हम अप्लाई करना चाहते हैं तो हम इसमें अप्लाई पे क्लिक करेंगे। एक बार अप्लाई करने के बाद में आपको दूसरा चरण भी कंप्लीट करना है। इस चरण पे क्लिक करने के बाद में आप इसको लॉक भी करेंगे। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद में आपको ये छात्र छात्रा का जो है आपको ये फॉर्म दिखाई दे जाएगा, जिसमें आपको यहाँ बैंक विवरण दिखाई देगा। इसमें आपको छात्रा के जो है ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा जनाधार का। जनाधार का ऑथेंटिकेशन करने के बाद ही आपको जो यहाँ पे विवरण दिखाई देगा उसके बैंक अकाउंट विवरण। उसके बाद में आपको यहाँ नीचे डिक्लेरेशन दिया हुआ है, जिसमें आपको कहा गया है कि इसकी समस्त जो है स्वप्रमाणित प्रतियों की जांच कर लें और जो भी ये डिटेल देती है उस डिटेल को आपको shaladarpan पे अपडेट करना है, यानी प्रपत्र नौ में या फिर आपको लाभकारी योजनाओं में इनको जो है सभी को अपडेट करना है इसके आवेदन को, और अपने आवेदन को अपने पास रखना है और आवेदन के अनुसार ही जो है इसके बाद में आपको ये सेव एप्लीकेशन करना है। और इसकी जो राशि है वो डीबीटी माध्यम से ही इनके अकाउंट में ट्रांसफ़र की जाएगी, जिस प्रकार से छात्रों की जो है वर्दी डीबीटी की गई थी। इस प्रकार से आप अपने विद्यालय में पात्र aapki beti yojna के अंतर्गत जो पात्र बालिकाएं हैं उनके लिए आवेदन कर सकते हैं।